आवाज आ रही है? क्लियर कीजिए आप लोग एक बार। ओके ओके, फटाफट आइए आप लोग, फटाफट आ जाइए आप लोग, जल्दी से आ जाइए। मेरा पाँच मिनट आज लेट हुआ तो आप लोग भी मतलब लेट ही, पाँच मिनट मेरा तो पाँच मिनट आप लोग का ऐड हो जाता है, लोग बहुत धीरे धीरे आते हैं। गुड मॉर्निंग पांडे, ओके आवाज आ रही है, फटाफट आइए आप लोग, फिर स्टार्ट करेंगे हम लोग। जो बाकी पोर्शन था सेकेंड ऑर्डर एनालिसिस चल रहा था, आज लास्ट डेट है, आज खत्म हो जाएगा वो। स्टेप रिस्पॉन्स, स्टेप का अगर स्टेप इनपुट जब देंगे हम लोग तो क्या, कल देखे थे हम लोगों ने इंपल्स इनपुट देखा था, ठीक है, इंपल्स इनपुट देखा था, उसमें आपका जो इंपल्स रिस्पॉन्स निकाल के आपको दिखाए थे, ठीक है, जीटा का वैल्यू वेरी करा के, तो आपको वेवफॉर्म्स याद रखना है, वेवफॉर्म से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। जितना भी वेवफॉर्म्स थे आपका साइनोसाइडल बन रहा था, याद कीजिए जब बीटा इक्वल टू जीरो था, ठीक है, फिर जीरो के, अ, जीटा का वैल्यू जीरो से लेकर वन के बीच में था, तो उस समय वेवफॉर्म जो था ऐसे बन रहा था आपका, डैम टाइप का वेवफॉर्म बन रहा था, डैम, ठीक है ना। उस वेवफॉर्म को ध्यान में रखना है क्योंकि डायरेक्ट आपका वेवफॉर्म से क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या था, मैंने बताया था आपको कि जब जीटा इक्वल टू वन था, क्रिटिकल डैम्प था, उस समय भी आपको वेवफॉर्म कुछ ऐसे बन रहे थे, ठीक है, इस टाइप पे। उसके बाद वेवफॉर्म को ध्यान में रखना, डायरेक्ट वेवफॉर्म से आपको क्वेश्चन जो है मिल जाएंगे, ठीक है। तो फटाफट आ जाइए आप लोग, लेट मत कीजिए, बहुत लेट करते हैं आप लोग, समझ में आ रहा है। उसके बाद लास्ट था आपका डेट, अ, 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 डैम्पिंग रेशियो जो है ग्रेटर देन वन था, तो उसमें क्या था, ओवर डैम्प सिस्टम। तो आपको इसी पे क्वेश्चन पूछ देंगे, वेवफॉर्म कैसे बनेंगे, फिर सिस्टम का स्टेबिलिटी क्या होगा, टाइम कांस्टेंट क्या होगा, मैंने पूरा लास्ट में कंपेयर किया था, टाइम कांस्टेंट पे हो जाता, किसका टाइम कांस्टेंट ज्यादा होगा, इस पे क्वेश्चन आ जाता है, स्टेबिलिटी किसका ज्यादा होगा, ये भी इस पे क्वेश्चन आ जाते हैं, और स्पीड रिस्पॉन्स किसका होगा, फास्ट रिस्पॉन्स, स्लो रिस्पॉन्स, तो क्वेश्चन ऐसे बन सकते हैं, समझ आ रहा है कि नहीं। आपको डेरिवेशन देने नहीं आएगा कि इतना बड़ा डेरिवेशन करो, नहीं, आपका सेमेस्टर का एग्जाम नहीं है, सेमेस्टर वगैरह में आ सकता था कि हाँ इसका डिराइव करो, बट आपका सेमेस्टर एग्जाम नहीं है तो समझना है आप लोग को, ठीक है। तो good morning Shilpa, Sachin good morning, जितने लोग भी फटाफट आइए, फटाफट वो शेयर कीजिए आप लोग सब, दृष्टि गुड मॉर्निंग, ठीक है, फटाफट इसको शेयर कीजिए आप लोग, लोगों को जोड़िए, क्योंकि हमारा ये नया चैनल है, ठीक है, तो आप लोग को पहुंचा, आप लोग को भी कुछ हेल्प करना होगा, ठीक है। हम लोग इतना मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए, तो आप लोग भी कुछ करना पड़ेगा ना आप लोगों के लिए, हम लोग के लिए तो कुछ सोचिए, ठीक है। तो आप लोग को भी थोड़ा सा लोगों को तो पहुंचाइए, शेयर कीजिए चीजों को, ठीक है, जानना जरूरी है, क्योंकि हम लोग इतना रात दिन एक कर दे रहे हैं आप लोग के लिए, ठीक है, तो आप लोग को भी प्रॉपर ध्यान देना होगा हर चीज को, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे यहां तक आपको मैंने बता दिया था, तो आपको क्या क्या वहां ध्यान रखना है वो भी मैं, मैंने आपको क्लियरली बता दिया। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे, अपन क्या स्टार्ट करेंगे, second order system for analysis, Analysis of second order system for step input. अगर स्टेप इनपुट देंगे तो ऑफकोर्स आपको आउटपुट क्या मिलेगा, स्टेप रेस्पॉन्स मिलेगा ना। आउटपुट क्या होगा, स्टेप रेस्पॉन्स, यस, ठीक है। तो ये आपको करेक्ट, ठीक है। तो इससे पहले, इससे पहले स्टार्ट करने से पहले हम एक नया टर्म इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन, ठीक है। एंगल ऑफ जो इंक्लाइनेशन है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, सेकेंड जो आपका सेकेंड स्टेप रेस्पॉन्स जो है आपका, क्योंकि एक, एक फॉर्मूला आप जानते होंगे डैम्पिंग रेशियो का, जीटा इज इक्वल टू एक कॉस थीटा। एक फॉर्मूला अगर आप पढ़े होंगे पहले तो एक फॉर्मूला है zeta equal to cos theta, इससे आपको जीटा मिल जाएगा। इससे क्या है, जीटा, अगर आपको जीटा अननोन है, ठीक है, अगर जीटा अननोन है तो आप इसको zeta equal to cos theta कर, कर सकते हैं, उससे आपको वैल्यू मिल जाएगा। अब ये थीटा का है यहाँ पे, ये थीटा आपका, यही थीटा जो होता है ये है आपका angle of, angle of inclination, angle of inclination, clear है, यही जीटा को बोलते हैं। अब ये एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन क्या, ये नया टर्म यहाँ पे आ रहा है, तो डायरेक्ट इस, इस पे क्वेश्चन आते हैं कि आपका, अगर आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें। आपको दिया रहेगा मान लीजिए थीटा का वैल्यू 30 डिग्री या थीटा का वैल्यू दिएगा 60 डिग्री, तो find the angle, uh, damping ratio, तो कैसे फाइंड करेंगे आप, फाइंड द डैम्पिंग रेशियो, तो क्या हो जाएगा, सिंपली कॉस 60, ठीक है, कॉस 60 कर देंगे तो क्या हो जाएगा, one by two that is equal to zero point five, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना, जीटा इक्वल टू 0.5। तो अब ये एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन क्या है इसको जानना पड़ेगा आपको, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो कल मैंने आपको क्या बताया था, ध्यान से सुनिएगा, एकदम बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, जितने लोग भी आ गए ध्यान से सुनिएगा इस चीज को, ठीक है। आप क्या बता रहे थे आप लोगों को कल, मैंने बताया था, लास्ट में बताया था ना आपको कि जो पोल्स होते हैं, जो पोल्स होते हैं, ध्यान से सुनिएगा, इंपॉर्टेंट है। ये भी पूछ सकता है आपको कि पोल्स का जो मूवमेंट होता है किस फॉर्म में होता है, सर्कुलर मोशन होता है, सर्कु-, सर्किल बनाता है, बनाता है कि नहीं। कल मैंने ड्रॉ करके दिखाया था कि जब पोल्स यहां होंगे उसके बाद ऐसे सर्किल बना दीजिए, ऐसे ऐसे अच्छे से बनाइएगा इसको, ऐसे। अच्छा ये प्रॉपर नहीं दिख रहा, बट इसको थोड़ा सा उधर बढ़ा दीजिएगा तो सर्किल बन जाएगा। ये सपोज इसको सेंटर बना लीजिए, इसको सेंटर बना लिए, ठीक है। अब ये सर्किल ऐसा था कुछ प्रॉपर सर्किल बन जाए, बना लीजिएगा आप लोग, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा गड़बड़ होगी। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू था यहाँ पे ओमेगा एन, याद कीजिए जे ओमेगा एन, इसका था माइनस जे ओमेगा एन, था कि नहीं। अब यहाँ पे कुछ आया था जब हम लोग जीटा का वैल्यू क्या लिए थे, जीरो से लेकर के वन के बीच में था, जीरो से लेकर के वन के बीच में था, तो कुछ यहाँ पे कुछ आया था एंगल अपना पोल्स आया था कि नहीं यहाँ पे इस पॉइंट पे। और इसका जो वैल्यू था यहाँ पे ये था आपका जे ओमेगा डी, और इसका था value minus J omega D, यही था। और इसका जो नीचे वैल्यू था आपका वो अल्फा, अल्फा था और जीटा ओमेगा एन, नहीं था माइनस जीटा ओमेगा एन, ये ठीक है। उसके आया था आपका यहाँ पे सीधा इक्वल रूट अन, आपका इक्वल रूट से आया था negative equal root for zeta equal to one critical damp के लिए। इसका वैल्यू क्या था, माइनस ओमेगा एन, यही था ना, क्लियर है यहाँ पे। अब उसके बाद आए थे हम लोग ऐसी तरह पोल का मूवमेंट हो रहा था, हो रहा था कि अगर जीटा का वैल्यू हम यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं, जीटा का वैल्यू इंक्रीज कर रहे हैं तो पोल का मूवमेंट कुछ ऐसे था, सर्कुलर टाइप में मूवमेंट हो रहा था, क्लियर है कि नहीं। तो ऐसे आपका मूव कर रहा था, ठीक है, यहाँ ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ के बाद क्या हुआ, पोल फिर इधर दो इक्वल पोल्स आए इधर साथ में एक, एक साथ यहाँ मिले, दो पोल्स यहाँ पे एक साथ मिले। उसके बाद क्या हुआ, फिर से हम जीटा का वैल्यू बढ़ा दिए तो कुछ वो एक पोल उधर चला गया, एक पोल इधर आ गया, तो एक पोल इधर आ गया और एक पोल इधर चला गया, क्लियर है यहाँ पे। अब ये जो पोल आया ये क्या रिप्रेजेंट करता था, ओवर डैम्प, क्लियर है कि नहीं। तो ये जो यहाँ जो, जो मोशन हुआ यहाँ पे, ये जो मोशन है आपका क्या है, ये सर्कुलर मोशन है, सर्कल। इसका रेडियस क्या होगा, इसका रेडियस ऑफ कोर्स जो होगा, रेडियस बताइए रेडियस क्या होगा इसका, फाइंड कीजिए, फाइंड कीजिए इसका रेडियस क्या है, जितने लोग भी देख रहे हैं बताइए इसका रेडियस क्या है, कमेंट कीजिए। सर्कल इसका, तो यहाँ पे क्वेश्चन आपको पूछ सकता है इसके ऊपर कि ये जो सेकेंड ऑर्डर सिस्टम होते हैं उसके जो पोल्स है कैसे मूवमेंट करते हैं, अगर हम जीटा का वैल्यू को इंक्रीज करते हैं तो, तो आपको ध्यान रखना सर्कुलर मोशन है और सर्किल बनाता है ओमेगा एन, तो इसका रेडियस जो बनेगा वेरी गुड ओमेगा एन बनेगा। देखिए क्योंकि यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस क्या है ओमेगा एन, यहाँ भी देखिए ओमेगा एन, इधर भी क्या है ओमेगा एन, तो रेडियस क्या हो जाएगा इस सर्कल का, रेडियस इज इक्वल टू हो जाएगा ओमेगा एन, ये रेडियस हो जाएगा ओमेगा एन। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे angle of inclination very good Himani Pandey omega N very good, ठीक है सबको वेरी गुड, ठीक है। अब यहाँ बताइए, अब एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन यहाँ पे क्या है, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन अगर हम जो ड्रॉ करते हैं, जैसे ये एंगल जो बनाते हैं, ये angle this is the theta angle, जो थीटा भी एक्सप्लेन किया ना, यही हमको नेगेटिव रियल एक्सिस से, नेगेटिव रियल एक्सिस से और उसका रेडियस के बीच जो एंगल होता है उसी को बोलते हैं हम लोग यहाँ पे थीटा। तो ये जो एंगल है देखिए ये एंगल बन रहा है, बन रहा है कि नहीं, रेडियस और इसके बीच का एंगल उसको बोलते हैं थीटा। आ, हमको मेजर करना है इसी से, ऐसे नहीं कि यहां से मेजर कर डालिए, नहीं गलत हो जाएगा वहां पे, यहां से, यहां से मेजर नहीं करना है इसको, इसको हमको मेजर करना है यहीं से। अगर ये अगर ऐसे मूव कर रहा है तो ये आपको हो जाएगा प्लस, प्लस थीटा, ठीक है, डाउन मूव करेगा यहाँ पे तो ये हो जाएगा माइनस थीटा, ध्यान में रखिएगा इस चीज को। तो ये एंगल हो गया, इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, इसी को बोलते हैं हम लोग यहाँ पे क्या, थीटा इक्वल टू, यहाँ पे theta equal to angle of inclination, angle of inclination, समझ में आ रहा है कि नहीं, ये, ये थीटा। तो यहां पे इसको, इसी को बोलते हैं हम लोग एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन, ध्यान में रखिएगा, क्लियर है। हाँ, क्लॉकवाइज जाएगा पॉजिटिव, फिर अगर उल्टा लेंगे तो नेगेटिव हो जाएगा। यहाँ पे जस्ट इसका ऑपोजिट ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है, ध्यान रखिएगा अच्छे से। तो ये एंगल हो गया, ये आपका थीटा एंगल हो गया इसी को। अब यहां ध्यान से सुनिएगा, यहां ध्यान से देखिएगा, एक और हम डिराइव कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे। अब ये थीटा का वैल्यू कैसे आया था, यहाँ पर जो फॉर्मूला लिख, मैंने लिख दिया था zeta equal to cos theta, ये कैसे आया था देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे अगर हम राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म करते हैं, ये देखिए राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, ये, ये राइट एंगल ट्रायंगल, ये 90 डिग्री बन रहा है, यहाँ पे बन रहा है ना। अब इसका वैल्यू क्या है, इधर क्या है ओमेगा डी, ये ओमेगा डी है, और इसका वैल्यू क्या है, यहाँ से कुछ भी यहाँ पे इसका वैल्यू जाएगा, यहाँ पे बना लीजिए, यहाँ पे जीटा ओमेगा एन, ये जगह ना कुछ भी इसका वैल्यू कुछ भी यहाँ पे मान लीजिए यहाँ माइनस जीटा ओमेगा ड्रॉ किया, ठीक है, तो यहाँ जाएगा माइनस जीटा ओमेगा एन, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका रेडियस क्या हो जाएगा ओमेगा एन, ये इसका रेडियस, रेडियस क्या होगा ओमेगा एन। अब बताइए कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, cos theta, cos theta is equal to क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है बताइए, बेस बाय हाइपोटेन्यूज होता है कि नहीं। तो बेस क्या है यहाँ पे जीटा ओमेगा एन, बेस क्या है zeta omega n divide by omega n, तो कैंसिल हो गया। हाइपोटेन्यूज क्या है ओमेगा एन होता है कि नहीं, तो आपको राइट एंगल ट्रायंगल है तो ये होता है हाइपोटेन्यूज, ये परपेंडिकुलर और ये होता है बेस, ठीक है। यहां से कैंसिल हुआ तो कोस थीटा इक्वल टू आ गया जीटा का वैल्यू, तो यहां से जीटा का वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हैं in the terms of, in the terms of किसका, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन। तो ये आपका एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन है, ठीक है, क्लियर हुआ, यस, यहां से जीटा आ जाएगा आप लोग का, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना, जितने लोग भी देख रहे हैं बिल्कुल यहां पे ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहां से आपका एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन आ गया। तो ये टर्म हम क्यों यहां पे डिफाइन किए, क्योंकि इसका हमको यूज मिलने वाला है आगे जाके, जब एनालिसिस करेंगे ना डिफरेंट फॉर जीटा का वैल्यू को जीरो पुट करेंगे, जीटा का वैल्यू, अ, वन से, अ, जीरो से लेकर के वन के बीच में रखेंगे तो आपको थीटा का टर्म्स जो है यहाँ पे आने वाला है कुछ कुछ टर्म्स में, इसलिए हम यहाँ पे इसको इंट्रोड्यूस किए हैं। युवराज नमस्ते सर, प्रणाम सबको, प्रणाम, ठीक है। तो ये हो गया एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन, समझ में आया कि नहीं आप लोग को बताइए, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन समझ में आया कि नहीं इतना बताइए। ये एंगल हो गया इतना। अब इसी में बताइए, जब थीटा का वैल्यू जीरो, थीटा का वैल्यू अगर जीरो पुट कर देंगे जीरो डिग्री, तो क्या हो जाएगा कॉस जीरो वन, तो यहां पे जीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा वन, ठीक है, जीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा वन, तो जीटा का वैल्यू उसमें वन आता है कब, थीटा इक्वल टू जीरो पुट करते हैं, तो जीरो मतलब हो गया ये, तो यहां पे देखिए ये, तो ये पोस्ट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, देखिए इक्वल रूट्स यहीं पे है ना, देखिए एंगल क्या हो रहा है जीरो, थीटा, थीटा का एंगल क्या पुट किया जीरो, जीरो पुट किया मतलब ये जो होगा स्ट्रेट लाइन, बस नेगेटिव रियल एक्सिस में लाई करे, करे कि नहीं, यहाँ पे अगर जीरो पुट कर देंगे तो यहाँ लाई करेगा, और ये कब होगा जब पोल्स जो है यहाँ पे नेगेटिव रियल एक्सिस में लाई कर रहे हैं, तो यहाँ देखिएगा यहाँ पे तो जीटा का वैल्यू वन आ जाएगा, यहाँ पे जीटा वैल्यू वन कब आता है क्रिटिकल डैम्प, और क्रिटिकल डैम्प में क्या होता है negative real roots, negative real equal roots, ठीक है, यहाँ पे होता है, ठीक है। तो यहां तक आपको ध्यान में रखना है प्रॉपर। तो ये आपको समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगर यहां तक समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलिए आगे बढ़ाया, चलिए क्लियर हो गया। अब यहां पे आपको एक मैंने दिखा दी, अब यहां पे स्टार्ट करते हैं हम लोग प्रॉपर एनालिसिस, ठीक है, प्रॉपर एनालिसिस स्टार्ट करेंगे। देखिए ये सेकेंड ऑर्डर सिस्टम है, आर ऑफ एस, अब यहां से स्टार्ट करते हैं ये सी ऑफ एस, और इसका जो ट्रांसफर फंक्शन है गेन क्या था, मैंने लिखाया था क्या omega n square divided by S square plus two zeta omega n S omega n square, ठीक है। ये था आपका क्या, ट्रांसफर फंक्शन, सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन, ठीक है। ये क्या था आपका सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन, क्लियर है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना। अब यहाँ पे बताइए, अगर हम आर ऑफ एस, अब यहाँ पे आर ऑफ एस क्या है, अब यहाँ पे इंपल्स नहीं है, अब ध्यान रखिएगा यहाँ पर चेंजेस होंगे। पहले क्या था, पिछले वाले क्लासेस में क्या था कि इंपल्स इनपुट दे रहे थे तो हमारा जो transfer function as well as C of S का वैल्यू दोनों सेम आ रहे थे, आ रहे थे कि नहीं। लेकिन यहाँ पे ट्रांसफर फंक्शन तो सेम रहेगा बट सी ऑफ एस का वैल्यू चेंज हो जाएगा, सी ऑफ एस का वैल्यू यहाँ पर सेम नहीं आएगा। क्यों, देखिए C of S by R of S is equal to क्या होगा, इसके ट्रांसफर फंक्शन बराबर omega n square divide by S square plus two zeta omega n S plus omega n square, ये है ना, ये हो गया, हो गया यहाँ पे। अब यहाँ पे जब पिछले क्लास में मैंने जब क्या ले रहा था, इंपल्स इनपुट ले रहा था, तो उसमें आर एफ एस का वैल्यू क्या आ रहा था, वन आ रहा था, इसलिए C of S and T of S दोनों बराबर था। सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन एंड जो सिस्टम का रिस्पॉन्स सी ऑफ एस जो था यहाँ पे, ठीक है, तो वो दोनों सेम था। लेकिन यहाँ पे जब हम लोग स्टेप इनपुट लेंगे, यहाँ पे अगर हम लोग स्टेप इनपुट ले रहे हैं, अगर स्टेप इनपुट लेंगे तो बिल्कुल दोनों सेम नहीं होगा। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, C of S is equal to, यहाँ पे बताइए C of S is equal to क्या हो जाएगा, R of S omega n square divide by S square plus two zeta omega n S plus omega n square, यही होगा, होगा कि नहीं, यहां यही होगा। अब यहां बताइए अगर आर ऑफ एस का वैल्यू अगर यहां पे ले लिए क्या, आर ऑफ टी यहां पे क्या लिया हुआ है, आर ऑफ टी लिया हुआ है आपका, यूनिट स्टेप इनपुट ले रहे हैं हम, क्या ले रहे हैं, unit U of T, unit step input. तो आर ऑफ एस क्या हो जाएगा बताइए, R of S is nothing but one by S, ये होगा। R of S is equal to क्या हो जाएगा, वन बाई एस हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पे आप सेम नहीं रहेगा, ध्यान रखिएगा, यहां पे आप सेम नहीं रहेगा, यहां पे आ जाएगा C of S is equal to क्या हो गया, one by S, S square plus two zeta omega n S plus omega n square, ये ये हो जाएगा क्या, ऊपर ओमेगा एन स्क्वायर, ये हो गया आपका यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे आपको, आपको यहाँ पे पोल्स तो सेम रहेंगे, आपके पोल्स हम किसे डिसाइड करते हैं, ये इससे डिसाइड करेंगे ना, ये पोल सेम रहेंगे, लेकिन अब यहाँ पे C S and T S दोनों बराबर नहीं रहेंगे। ट्रांसफर फंक्शन का जो, अ, गेन है और ये सी ऑफ एस बराबर नहीं है, ठीक है। पोल्स तो सेम ही रहेंगे ना, आपको पोल्स तो चेंजेस होगा, पोल कैसे चेंज होगा, हमको तो पोल्स इससे निकालते हैं ना, आपको क्लोज लूप जो ट्रांसफर फंक्शन का जो, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन होते हैं उससे हम लोग पोल्स निकालते हैं, निकालते हैं कि नहीं। तो पोल्स तो सेम ही रहेगा, पोल आपका इमेजिनरी एक्सिस पे ही लाई करेगा जहां जहां लाई करता था, पोल का डायरेक्शन सेम रहेगा, बट यहाँ पे आप सी एस जो है सेम नहीं रहेगा। तो यहाँ पे अगर सी एस सेम नहीं है तो कैरेक्टरिस्टिक्स भी चेंज हो जाएगा, जो वेवफॉर्म बनते थे हमारा जो बनता था वो अलग हो जाएगा। क्लियर हो रहा है कि नहीं आप लोग को?
क्लियर हो रहा है कि नहीं इतना जो बता रहा हूं, यहां तक क्लियर हो रहा है कि नहीं? यहां पे आपका अब जो कैरेक्टरिस्टिक्स आएगा यहां पे सेम नहीं आने वाला है, यहां पे क्योंकि सी एस हमारा चेंज हो गया तो सी ऑफ टी भी चेंज हो जाएगा ना। सी ऑफ टी अब हमारा जितना भी केसेस लेंगे सबके लिए सी ऑफ टी डिफरेंट आएगा, आएगा कि नहीं? लेकिन नेचर वही फॉलो करेगा। आपका क्या नेचर फॉलो करेगा? अगर जीटा इक्वल टू जीरो होगा तो वो होगा अनडैम्प्ड ऑसिलेशन, ठीक है। उसके अगर जीटा इक्वल टू जीरो से वन के बीच में रहेगा तो अंडर डैम्प रहेगा, तो वो नेचर सेम ही रहेगा, नेचर सेम ही आएगा, आपको दिखेगा वहां पे प्रॉपर। लेकिन आपका जो वेवफॉर्म्स है, दोनों का जो ग्राफ था पहले वाले केस में और अभी वाले केस में चेंजेस मिलेंगे आपको वहां पे, ठीक है। यहां तक क्लियर हो रहा है आप लोगों का नहीं? जितने लोग भी देख रहे हैं क्लियर हो रहा है कि नहीं बताइए, समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोग को? दृष्टि yes sir, Pandey Ujala C S yes, यही होगा, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना आप लोग को, ठीक है। तो यहां पे आपको क्लियर होना चाहिए प्रॉपर। अब यहां पे स्टार्ट करते हैं हम लोग। अब यहां पे सी ऑफ एस को क्या कीजिए, यहां पे आपको और फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करते हैं, इसका लाप्लास, अ, आपको पार्शियल फ्रैक्शन ले लेते हैं। तो फ्रैक्शन, पार्शियल फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए बाई एस ऐसे कर दीजिए, और जब भी ऐसा क्वाड्रेटिक होता तो क्या होता है, B S plus C by, by S square plus two zeta omega n S plus omega n square, यही आता है, ये होता है ना C of S equal to A by S B S plus C, क्योंकि यहाँ पे क्या है इक्वेशन दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा बी एस प्लस सिक्स, अब ये हो जाएगा क्या S square plus two zeta omega n इतना, ठीक है। अब इसका अगर फर्दर सॉल्व करें हम लोग तो यहाँ पे अगर आप निकालें, अगर फाइंड करेंगे ए बी सी का वैल्यू, तो ए का वैल्यू यहाँ पे मिलेगा आपको क्या, ए का वैल्यू मिलेगा वन। अब उतना कैलकुलेट मैं नहीं करूंगा, आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा। ए का वैल्यू आ जाएगा वन, बी का वैल्यू आ जाएगा माइनस वन एंड सी का वैल्यू आ जाएगा क्या, minus two zeta omega n, ये आपका सी का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो ये एनालिसिस करेंगे, आपको यहाँ पे निकाल के देखिएगा, इसको पार्शियल फ्रैक्शन आता है आप लोग को, हर बच्चे से पढ़ रहा है, सबको इलेवन टेंथ तो सबसे, ठीक है, इलेवन ट्वेल्थ से पढ़ रहा है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ए का वैल्यू हो जाएगा वन, बी का वैल्यू हो जाएगा माइनस वन और सी का वैल्यू हो जाएगा minus two zeta omega n, ये आपका हो जाएगा पार्शियल फ्रैक्शन से, इसका वैल्यू निकाल के देखिएगा आप लोग आएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग यहाँ पर रख देते हैं, फर्दर सिंप्लीफाई हो जाएगा, ठीक है। तो C of S is equal to क्या होगा, this is equal to one by S plus B का वैल्यू क्या है माइनस वन, तो माइनस इसमें माइनस है तो इसको ओवरऑल माइनस बाहर निकाल देते हैं, और ये हो जाएगा क्या एस क्या हो जाएगा plus two zeta omega n divide by S square plus two zeta omega n plus omega n square, ये, ये हो गया आपका ओवरऑल। अब इसी को हम लोग, इसी को हम पूरा आगे पूरे एनालिसिस में इसी को यूज करेंगे, पूरे एनालिसिस में हम लोग अपन इसी को यूज करेंगे, ठीक है, इसी को हम लोग यूज करने वाले हैं, ठीक है। C of S equal to this one, clear है यहाँ पे। अब यहाँ स्टार्ट करते हैं प्रॉपर, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं जब हम लोग जीटा इक्वल टू जीरो लेंगे। पहला केस क्या था, जीटा इक्वल टू जीरो, पहला केस। यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं, एक बार मुझे जानना है, आप लोग मैसेज कीजिए, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं, किसी को कोई डाउट? बहुत कम मैसेज आ रहे हैं आप लोग के, आप लोग सो रहे हैं क्या बताइए, यहां तक कोई डाउट, किसी को कोई दिक्कत बताइए, यहां तक मैंने जो लिखा है यहां तक किसी को डाउट बताइए। ये कमेंट कीजिए, मुझे जानना है यहाँ से समझ में आ रहा है कि नहीं प्रॉपर आप लोग को, बताइए। क्लियर सर? क्योंकि देखिए ये जो आपको है मैथमेटिक्स है, ठीक है, मैथमेटिक्स सब जगह आप तो पार्शियल फ्रैक्शन ये सब लगा रहे हैं, लाप्लास ट्रांसफॉर्म लगा रहे हैं, तो ये आपका क्या है मैथमेटिक्स है, इसमें कुछ आपको एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है। अगर आपको ये सब एग्जाम में तो नहीं पूछेगा, ठीक है, क्योंकि मैं इसको फाइंड करो, ये ए बी सी का वैल्यू फाइंड करना, लेकिन आपको अगर नॉलेज के लिए जानना है तो आपको यहाँ पे कर सकते हैं, कैसे कैरेक्टरिस्टिक्स आ रहा है तो ये आपको नोट डाउन कर कर लिख सकते हैं, ताकि फ्यूचर में आपको कभी जरूरत पड़े तो इसको आप रेफर कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है। क्लियर है सबको? चलिए क्लियर, ठीक है। तो यहाँ पे पहला केस हम ले रहे हैं क्या, पहला केस क्या ले रहे हैं, zeta equal to zero, zeta equal to zero, ठीक है। पोल्स आपका सेम ही रहेंगे, इसका अगर आप जीटा इक्वल टू जीरो पुट करेंगे तो आपका जो ट्रांसफर फंक्शन जो पोल्स होंगे आपको यहीं पे लाई करेंगे, पोल्स देखिएगा आपका यहीं लाई करेंगे, देखिएगा ओमेगा एन यहीं आएगा और माइनस ये आ जाएगा जे ओमेगा एन और minus J omega N, poles वही रहेंगे क्योंकि हमको इससे नहीं लेना है पोल्स, पोल्स हमको निकालना है ट्रांसफर फंक्शन के जो डिनोमिनेटर पोर्शन है उससे निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पोल्स सेम ही आएंगे, कोई दिक्कत नहीं। अरे अन, ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा अनडैम्प्ड, अनडैम्प हो जाएगा ये, बस चेंजेस कहाँ आएंगे, सब चीज सेम होंगे। और ये हो जाएगा मार्जिनली स्टेबल भी होगा, ये मार्जिनली स्टेबल भी हो जाएगा। ओनली चेंजेस जो आएंगे हमारा, चेंजेस क्या आएंगे सी ऑफ एस पे, क्योंकि सी ऑफ एस का जो पिछला देखिए आप पिछला जब ऑब्जर्व किए होंगे तो सी ऑफ एस का वैल्यू और अभी का वैल्यू में चेंजेस है, तो सी ऑफ टी में चेंजेस आएगा, जो रिस्पॉन्स आएगा उसमें चेंज आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर जीटा इक्वल टू जीरो पुट करेंगे तो पुट कीजिए जीटा इक्वल टू जीरो, क्या होगा, यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो ये आपका पोर्शन जीरो हो गया, उसके बाद ये पोर्शन, तो यहाँ बचेगा क्या, C of S is equal to क्या होगा, one by S minus S by S square plus omega N square, ये है ना। अगर जीरो पुट करेंगे इसमें इक्वेशन वन में, इक्वेशन वन में जीरो पुट कीजिए, जीटा का वैल्यू जीरो पुट कीजिए, ठीक है। जीटा का वैल्यू क्या करना है, जीरो पुट करके देखिए आप लोग, तो यहां पे ये आएगा आपको। अब यहां पे अगर इसका सी ऑफ टी निकालना है तो क्या करना है, inverse Laplace transform, inverse Laplace transform का ले लीजिए आप लोग, तो क्या हो जाएगा C of T is equal to क्या हो जाएगा U of T, U of T minus U of T minus ये, इस, ये किसका दिख रहा है आपको बताइए तो, ये किसका दिख रहा है आपको, ये आपको दिख रहा है कॉस का, cos omega N T U of T, ये, ये आ गया सी ऑफ टी का एक्सप्रेशन, सी ऑफ टी का एक्सप्रेशन ये आ गया आप लोग का, ठीक है। अब यहां पे फर्दर सॉल्व करेंगे, ऐसे भी यू ऑफ टी हम लोग पॉजिटिव लेते हैं, वन लेते हैं, हम लोग t equal to greater than equal to zero के लिए लेना है, तो यहाँ पे यू इसको हटा सकते हैं, one minus cos omega N T आपका ये फाइनल एक्सप्रेशन आया सी ऑफ टी का। यू ऑफ टी हम क्या बोल रहे हैं, for t greater than equal to zero के लिए, for t greater than equal to zero के लिए, तो ये आपका हो गया फाइनल एक्सप्रेशन, क्लियर है।
अब उसके बाद क्या करें, इसका आपको वेवफॉर्म बनाना, तो वेवफॉर्म आपको ध्यान में रखना है। अब इसको डेरिवेशन याद मत रखिए, बट वेवफॉर्म जो है आपको ध्यान में रखना, बिना वेवफॉर्म के आपका कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। तो वेवफॉर्म क्योंकि डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देते हैं वेवफॉर्म से कि अगर अनडैम्प्ड ऑसिलेशन है, स्टेप इनपुट दिए हैं हम लोग, अनडैम्प्ड ऑसिलेशन है, अगर स्टेप इनपुट दिए हैं तो वेवफॉर्म कैसा बनेगा, चार ऑप्शन दे दिए हैं आपको, चार वेवफॉर्म बनाकर दिखा दिए। तो अगर आप वेवफॉर्म आपको ध्यान में नहीं है तो आपको फिर डिराइव करना पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद आप पहुंचेंगे। तो वेवफॉर्म को ध्यान में रहेगा तो फटाफट आप टिक मार सकते हैं, मार सकते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आपको वेवफॉर्म ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए तो पहले क्या करेंगे, यहाँ पे t इक्वल टू जीरो पुट कीजिए। T इक्वल टू अगर हम जीरो पुट करते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे cos ये जीरो, तो cos जीरो क्या होता है वन, तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, c ऑफ t का वैल्यू क्या आ गया जीरो आ गया, for t equal to zero. t equal to zero के लिए ये कैरेक्टर क्या आ रहा है आपका वेवफॉर्म जीरो आ गया। अगर हम t equal to infinity put करते हैं, इन्फिनिटी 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 क्यों पुट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है किस चीज का, t इक्वल टू जीरो मतलब इसका वेवफॉर्म जो आएगा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान से रखिएगा, ओमेगा टी यहाँ पे मान रख रहे हैं, तो ये आपका वेवफॉर्म जो आएगा ऐसे कुछ बनेगा, ये लाइक दिस, ये होगा आपका अनडैम्प होगा, अनडैम्प। ये कैसे बनेगा देखिए, यहाँ पे वन एक, एक आपको ऐसे बनने वाला है, ध्यान से सुनिएगा, आपको पहले पुट करके देखिए, ये वन एक कांस्टेंट आ गया वन, उसको सब्ट्रैक्ट करना है आपको कॉस ओमेगा एन टी से। कॉस का वेवफॉर्म आपको पता है, कॉस का वेवफॉर्म कैसे बनता है, कॉस का वेवफॉर्म कैसे बनता है आपका, देखिए ये इसको सब्ट्रैक्ट करना है आपको कॉस के वेवफॉर्म से, ऐसे ये ऐसे ही बनता है ना वेवफॉर्म। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, आप सिग्नल सिस्टम्स पढ़े होंगे, सिग्नल सिस्टम्स पढ़े होंगे, इसको अगर सब्ट्रैक्ट करना है दोनों से, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे वन रहता है, यहाँ भी वन रहता है इनिशियल, तो या, या वन, तो ये वन, तो क्या हो जाएगा जीरो, तो ये हो गया जीरो, तो ये शिफ्ट कर जाएगा बस ऊपर, एक बार क्या हो जाएगा, एक वन शिफ्ट हो जाएगा, तो वन शिफ्ट होगा तो पूरा वेवफॉर्म ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, होगा कि नहीं। तो ऐसा आपको वेवफॉर्म बनने वाला है, इस टाइप का वेवफॉर्म मिलेगा। ये क्या है, अनडैम्प्ड है, ये क्या है, undamped oscillation, undamped, undamped oscillation, मारा कि नहीं, अनडैम्प्ड। तो ये आपको क्या हो जाएगा, सब, इसका सारा जगह वैल्यू क्या है, वन है, तो ये अगर वन है बड़ा है, अब बाकी इसका वैल्यू क्या है, डिक्रीज कर रहा है, यहाँ पे क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, तो इसका वैल्यू भी क्या होगा इनिशियली आपका, यहाँ से देखिए इसका वैल्यू भी इनिशियली डिक्रीज करेगा, ठीक है, फिर इंक्रीज करेगा, फिर डिक्रीज करेगा, ऐसे, तो ये लेकिन नेगेटिव नहीं जाएगा, बस पोर्शन ऐसे ही आते रहेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है वेवफॉर्म, क्लियर है। हाँ, साइन वेव जैसा ही होगा लेकिन वो शिफ्ट हो जाएगा ऊपर, ठीक है। अब ये वेवफॉर्म को ध्यान में रखना, जब इंपल्स था, इंपल्स था तो क्या था, आपको प्योरली साइन वेव मिल रहा था, मिल रहा था कि नहीं। अब इसमें क्या है, आपका ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, तो ये आपको ध्यान रखना। एग्जाम में आपको ऐसे ही पूछ सकते हैं क्वेश्चन, जब इंपल्स इनपुट देंगे तो वेवफॉर्म कैसा बन रहा था, अब जब, अब जब स्टेप इनपुट देंगे तो वेवफॉर्म आपका ऐसे बन रहा था, ये आपको ध्यान में रखना है। फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन सेम रहेगा omega n, frequency of oscillation यही रहेगा ओमेगा एन, यहाँ ओमेगा एन ही इसका फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन सेम रहेगा, कोई चेंजेस नहीं आएगा। और आपका अगर बात करें इसका टाइम कांस्टेंट, टाइम कांस्टेंट भी आपका इंफिनिटी रहेगा, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि हमको पोल से डिसाइड करना, पोल से होता है ना सब डिसाइड, जो पोल्स देखते हैं हम लोग क्लोज लूप पोल से, तो यहाँ पे आपका सब सेम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बस ओनली चेंजेस आएंगे, इसमें क्या कैरेक्टरिस्टिक्स में चेंजेस आ रहा है, वेव फॉर्म में यहाँ पे चेंजेस आएगा, बार बार मैं बोल रहा हूँ। चलिए क्लियर हो गया आप लोग को। चलिए तो यहाँ पे आगे देखते हैं नेक्स्ट, यहां तक क्लियर, बाकी सबको नोट डाउन कर लीजिएगा आप लोग। Frequency of oscillation same omega N रहेगा एंड आपका टाइम कांस्टेंट भी आपका क्या रहेगा, सेम इंफिनिटी रहेगा। क्लियर हुआ कि नहीं? अब वेवफॉर्म जो आएंगे आपका यही वेवफॉर्म आएगा, इसको ध्यान में रखना है आप लोग को। क्लियर है कि नहीं यहां तक? चलिए क्लियर। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, ये, ये जो होता है ना जीटा का वैल्यू, ये रेंज जो है ना आपका, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत ज्यादा क्वेश्चंस, खासकर गेट ईएससी में क्वेश्चंस बहुत ज्यादा बनते हैं। ये इसका जो वेवफॉर्म्स होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, इसी का वेवफॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए इसका जो इसका एनालिसिस अच्छे से करना चाहिए सबको, ठीक है। जीरो से लेकर के वन तक के बीच में जो क्वेश्चंस बनते हैं गेट ईएससी का हम बात कर रहे हैं, ठीक है। बाकी तो जेईई में तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उतना, उतना न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। लेकिन जब गेट अगर ईएससी का बात करें, जब बड़े एग्जाम होते हैं, तो उस सब का अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे आपको जीरो से लेकर के वन के बीच में जो जीटा का वैल्यू होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। यहाँ पे चलिए तो ध्यान रखते हैं अब यहाँ पे जीरो से लेकर के जीटा, तो सी ऑफ एस क्या आया था हम लोग का, नोट डाउन कीजिएगा, C of S equal to, बाकी सब सेम रहेगा आपका, जो डैम्पिंग आप नोट डाउन कर लीजिए, जितना फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन वही रहेगा आपका ओमेगा डी, और टाइम कांस्टेंट वही रहेगा आपका zeta omega N, one by zeta omega N, वही टाइम कांस्टेंट रहेगा आपका, कोई चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है। मैं फिर से बताता रहा हूँ, कोई चेंजेस नहीं आएगा, ओनली चेंजेस आएंगे वो आएंगे सी ऑफ टी में, रेस्पॉन्स में चेंजेस आएंगे, उसके वेवफॉर्म में चेंजेस आएगा, ठीक है। चलिए सी ऑफ एस क्या था हमारा, one by S minus two, ये था आपका S plus two zeta omega N divide by S square plus two zeta omega N S plus omega N square, ऐसे कुछ आया था, ठीक है, ये सी ऑफ एस आया था। अब यहां पे बताइए, अब यहां बताइए आप लोग, सी ऑफ एस जो है यहां पे देखिए S plus two zeta omega N, ठीक है, तो यहां पे आपका, आपका जो रूट्स है यहाँ पे याद कीजिए, मैंने कल निकाल के बताया था इसका रूट्स क्या आया था, ध्यान में रखिएगा, कल का क्लास अगर, अगर आपको ध्यान में होगा तो एस इक्वल टू क्या होगा, एस इक्वल टू माइनस होगा क्या, माइनस इधर ना minus alpha plus J omega D, और दूसरा क्या आया था minus alpha minus J omega D, ये आया था ना, दो रूट्स आया था आपका, एक आया था क्या minus alpha minus alpha plus J omega D, और दूसरा आया था minus alpha minus J omega D, ठीक है। तो ये इसका अगर आप बता दीजिए इसका डेरिवेशन चाहिए कि नहीं आप लोगों को, मैं डायरेक्ट लिख दूंगा यहाँ पे, जैसे आप लोग बताएंगे वैसे मैं करूंगा। समझ आ रहा है कि नहीं आप लोग को? आप लोग एक बार कमेंट करके बताइएगा इसका डेरिवेशन चाहिए आप लोग को तो बता दीजिए आप लोग।